महाशिवरात्रि पर्व पर भोपाली में लगने वाले मेले का हुआ शुभारंभ। महाशिवरात्रि पर्व को लेकर मेले की तैयारी पहले से ही पूर्ण कर ली गई थी। मेले में दूर दूर से श्रद्धालुओं का आना शुरू हो गया है। भोपाली मेले में प्रतिवर्ष लाखों श्रद्धालु पहुंचकर भगवान भोलेनाथ के दर्शन करते हैं। इन श्रद्धालुओं के लिए जनपद पंचायत घोड़ा डोंगरी द्वारा मेला लगाया जाता है। मेले में जनपद पंचायत के अधिकारियों ने व्यापारियों को जगह आवंटित करने के अलावा बिजली, पानी सहित अन्य इंतजाम करना शुरू कर दिए हैं। इससे व्यापारियों को राहत मिली है। मेले के लिए यहाँ करीब 200-300 से अधिक बैतूल, शाहपुर, घोड़ा डोंगरी सहित जिले भर से व्यापारी पहुँच गए हैं। इसके अलावा शिव भक्तों के पहुँचने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। महाशिवरात्रि पर शिव भक्तों के लिए दर्जनों समितियों द्वारा विशाल भंडारे का आयोजन किया जाता है, जो कि मंगलवार से शुरू हो रहे मेले में शिव भक्त सेवा समिति सहित अन्य समितियों और मंडलों द्वारा तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। यहाँ मेला स्थल से लेकर सड़कों पर भी आने जाने वाले श्रद्धालुओं के लिए जगह जगह भंडारे का आयोजन किया जाएगा। बैतूल के घोड़ा डोंगरी ब्लॉक में स्थित प्रसिद्ध भोपाली में हर साल शिवरात्रि पर्व पर हजारों की संख्या में यहाँ शिव भक्त माथा टेकते हैं। जो लोग बड़ा महादेव पचमढ़ी नहीं जा पाते, वे यहाँ दर्शन के लिए छोटा महादेव आते हैं। यहाँ दुर्गम पहाड़ियों के बीच बनी गुफा आकर्षण का केंद्र रहती है। ऐसा माना जाता है कि सतपुड़ा की वादियों में बसे पचमढ़ी के बाद भोपाली एक ऐसा पवित्र स्थान है जहाँ भगवान भोले शंकर की गुफा में विराजमान है। इस जगह को पचमढ़ी में बड़ा महादेव तो बैतूल के भोपाली में छोटा महादेव की गुफा के नाम से जाना जाता है। करीब डेढ़ हजार फीट की ऊंचाई पर बसे महादेव बाबा के प्राचीन मंदिर में गुफा है। गुफा के भीतर महादेव का शिवलिंग है। ठीक शिवलिंग के नीचे से पानी निकलता है। साल के बारह महीने पानी की धार एक समान रहती है। भोपाल में स्थित छोटा महादेव का शिवरात्रि पर दर्शन का काफी महत्व है। महाशिवरात्रि पर लाखों भक्त दर्शन के लिए यहाँ आते हैं।